हमारे साथ मौजूद हैं special CP law and order Deependra Pathak ji. Deependra ji, jahangirpuri मामले में एक बड़ी गिरफ्तारी हुई है। किसकी गिरफ्तारी हुई है, इसका क्या क्रिमिनल रिकॉर्ड सामने आ रहा है?
वो दो दिनों से एक फोटोग्राफ और एक वीडियो जो वायरल हो रहा था, जिसमें एक ब्लू कुर्ता पहनकर एक शख्स गोली चला रहा है। इसकी सबसे पहले हमने इसको आइडेंटिफाई किया बेस्ड ऑन इलेक्ट्रॉनिक और ह्यूमन इंटेलिजेंस और लोगों से पूछताछ करके। उसके बाद आज हमारी नॉर्थ वेस्ट डिस्ट्रिक्ट की स्पेशल स्टाफ टीम और उसके साथ और भी कई टीम लगी हुई थी, हमने इसे पकड़ लिया है और इससे पूछताछ कर रहे हैं। ये इसका नाम सोनू शेख एलियास यूनुस एलियास इमाम है और बाकी जो और तमाम डिटेल हैं, ये किस तरह के केसेस में इन्वॉल्व रहा है और इसके क्या क्रियाकलाप हैं, कुल मिलाकर ये जो, जो दंगे की घटना हुई है शनिवार के शाम में, उसका अब तक का सबसे दुर्दांत अपराधी के रूप में सामने ये आया है। ये एक बड़ी सफलता है नॉर्थ वेस्ट डिस्ट्रिक्ट की और इसको पकड़कर इसके आगे की पूछताछ हो रही है।
जैसा कि देखा गया, वीडियोस अलग-अलग सामने आए और भी तमाम लोगों के हाथ में पिस्तौल देखी गई, तो अब, अब तक उनमें से कितनी गिरफ्तारी और रिकवरीज हो पाई हैं?
देखिए, टोटल अगर आज तक की गिरफ्तारी की बात कहें तो 24 हुई है, जिसमें 24 में दो एप्रीहेंशन है, जो दो जुवेनाइल्स हैं, और बाकी जो 22 हैं जो गिरफ्तारियां हुई हैं, इसमें जो भी आप फोटोग्राफ में देख रहे हैं, यानी कुल मिलाकर जितने लोग रिवॉल्वर या कुछ उस तरह की चीजें लेकर सामने दिखे हैं, उन सब की गिरफ्तारियां हो गई हैं। दो तीन और बचे हुए जिस पर हम काम कर रहे हैं। जो भी गिरफ्तारियां हो रही हैं ये साक्ष्य के आधार पर, एविडेंस के आधार पर, पूरी तरह से वेरिफिकेशन और क्रॉस चेक करके जो सोनू शेख एलियास यूनुस एलियास इमाम की जो गिरफ्तारी हुई है, ये one of the most important है, जो काफी सेंसेशनल तरीके से ये सामने आया था और एक इसे मैं दुर्दांत अपराधी इस जो दंगा का प्रकरण हुआ है उसमें मैं इसे मानता हूँ।
परमिशन को लेके बड़ा एक उहापोह सी स्थिति सामने आई। delhi police ने कहा कि परमिशन कुछ की दी हुई थी, कुछ की नहीं दी हुई थी, तो ये क्लियर कर दीजिए किस जुलूस की परमिशन दी गई थी और किसकी नहीं दी गई थी।
देखिए, jahangirpuri थाने के इलाके में चूंकि लोकलाइज्ड इलाका है और पिछले दो वर्षों में चूंकि कोविड का प्रकरण था, उससे पहले भी जब कभी भी ये हनुमान जयंती के अवसर पर ये जो लोकल शोभा यात्राएं निकलती थी, तो कुल मिलाकर 16 तारीख को तीन शोभा यात्रा निकली थी, जिसमें दो शोभा यात्रा को जो 11 बजे और 1 बजे का था उसको परमिशन मिली थी। वो 25 तारीख मार्च को और 31 मार्च को उनके एप्लीकेशंस आए थे। जो तीसरी शोभा यात्रा थी वो एक दिन पहले शाम को उनका एप्लीकेशन आया था और इनको परमिशन नहीं मिल पाई थी।